नमस्कार मित्रों आप सभी के लिए यह नौरात्री मंगल मैं हो मैं हूँ आपका मित्र चंदर शेखर और आज हम एक छोटी सी चर्चा करेंगे मां के नौदुर्गा स्वरूपों की कल से नौरात्री प्रारंब हो रही है और नौरात्री का पहला दिन समर्पित है मां शेल पुत्री को मां का प्रिय मंत्र है ओम देवी शेल पुत्रिय नमः और मां का प्रिय रंग है नारंगी व्रिसभार उढ़ा माता शैल पुत्री के ताहिने हाथ में प्रिशूल और बाय हाथ में कमल उस्क शुशोगित है मा को भोग में गाय का घी अर्पित करना चाहिए माता शैल पुत्री स्त्री जीवन की बाल्यावस्था का प्रतीक है और उन्हें अखंड स्वभाग्यदा त्री माना जाता है इनके पूजन से मूलाधार चक्र जागरित होता है और सिधियों की प्राप्ति होती है माशादेग और मानशिक विकारों से रहित उत्तम स्वास्थ देने वाले है वन्दे वानशित लाभाय दंद्रार धक शेखराम विशारूराम सोल्धराम शैल पुत्रिम यशष्वनी नवरात्र का दूसरा दिन समर्तित है मा भ्रमचारिनी को मा़ के प्रिय मंत्र है ओम अंग रिंक लिं भ्रमचारिन्यय नमा और ओम भीं स्रीं अंभिकाय नमा सब्सक्राइबं इस स्वरूप में माता किसी वाहन का प्रयोग नहीं करती हैं। तपस्या की बेवी माभर मचारेणी ज्ञान ज्यान और आत्म सन्यम का प्तीत है। वे हाथ में माला और कमंधल धारण करती हैं जो यह दर्शाता है कि आत्मानुशास्ण और तपश्या से ही शक्ति की प्राप्ति होती है। मातास्त्री जीवन की इशोरा वस्था का प्रतिनिधित्व करती हैं। कुणकी उपासना से जीवन में स्थिरता और संजम आते हैं। तथा मन में शांति और सकरात्मक उर्जा का संचार होता है। दधाना कर्पद्मा भ्यामक्षमाला कमंदल। देवी प्रसीदतु मै रम्हचारिनयनुत्तमा। नवरात्रिका तीसरा दिन समर्पित है माँ चंद्रघंटा को। मा का प्रियमंत्र है ओम देवी चंद्रघंटा यijn नमः। और मा का प्रियरंग है लाल। सिंध वाहिनी माता के प्रियपुषप हैं धवल, कमल और इले गुलाब मा को भोग में केसर की खीर अर्थित करना चाहिए मा के मस्तक पर अर्ध चंद्र का स्रिंगार होता है हाथों में कई प्रकार के शस्त्र होते हैं युद की मुद्ग्रा में होती हैं और अशुब के विरुद्ध युद्ध का संदेश देती है मा का संदेश है कि साहस और शांति का संतुलन बनाए रखना चाहिए माता चंदरघंटा स्त्री जीवन के युवावस्था का प्रतीज है पिंदरजट प्रवरारूढ़ा चंद को पास्त्र कायर युटा प्रसादम तनुके महियम चंदरघंटे यतिश्टुता नवरात्री का चतुर्थ दिवस समर्पित है मा कुश्मांडा का मा का प्रिय मंत्र है ओम एंग विंग बिब्याई नमः और मा का प्रिय रंग है हरा सिंग वाहिनी माता ने अपने हलके हास्ते से समस्त्र ब्रह्मांड की रचना थी मा कुश्मांडा हमें सिखाती है कि स्रिजन और सकारात्मक्ता का मूल सोथ स्वयम हम ही है उनके हाथों में अम्रित कलश और अस्त्र श्त्र होते हैं जो जीवन और शक्ति का प्रतीक है उनकी उपासना से जीवन में सुक्ष, सम्रिद्ध और आरोग्यता आती है माता कुश्मांडा स्त्री जीवन की सर्वोच अवस्था, गर्भावस्था का प्रतीक है सुरा संपूर्ण कलशं रुधिराप्प्लित मेवच दढ़ाना हस्थ पदमाभ्याम खुश्मान्दा शुभदास्तु नवरात्रि का पंचम दिवस समर्पित है मां सकंद माता को मां का प्रिय मंत्र है ऑउं देवी सकंद मातायः नमा और मा का प्रियरंग पीला है सिंधारूढ़ा स्कंद माता, ममता, करुना और प्रेम का प्रतीक है मा को भोग में पीले फल अर्पित करना चाहिए वा भगवान कार्थिके की माता के रूप में जाने जाती है और अपने पुत्र को गोद में ही लिये हुए रहती है माता स्कंद माता, स्त्री जीवन की मात्रिय अवस्था की प्रतीक है उनकी पूझा से परिवार मेशनेह और संतुलन आता है साथ ही जीवन में सम्रिध्धी और शांती का संचार होता है सिंघासन गता नित्यम पदमस्त्री तरकत बया शुभधास्टू सदा देवी सकंद माता यशश्म नवरात्रे का सश्ठम दिवस समर्पित है मा कात्याएनी को मा का प्रिय मंतर है और मा का प्रिय रंग है लाल महरसी कात्यायन की तपस्या से प्रशन होकर शक्ति की अधिश्ठात्री देवी ने उनके घर कुत्री के रूप में जन्मलिया था इसलिए उनका नाम कात्याईनी पड़ा मा का वाहन सिंग है और मा को भोग में शहद प्रिय है मा कात्याईनी परिवार का पालन करने वाली ग्रिहनी का पतिक मानी जाती है वे युद्ध की देवी हैं और अन्याय के प्रतिकार की प्रिणा देती है उनकी साधना से शौर्य और विजय की प्राप्ति होती है चंब्रहासोज्वलकरा शारदुलवरवाहना कात्याईनी शुभंदध्या देवी दानव घातिनी नवरात्रि का सब्तम दिवस समर्पित है मा कालरात्रि को मा का प्रिय मंत्र है ओम हैंग विंक लिंचा मुंडाय विच्च है ओम कालरात्री दिव्याई नमा और मा का प्रिय रंग है लाल खरा रूढ़ा माता का स्वरूप भयंकर है और उग्र है लेकिन फिदय भगतों के लिए शुब और कल्यारकारी है मा को भोग में गुड़ प्रिय है वे अज्ञान, अंधकार और बुराई का नाश करती है उनकी पूजा से जीवन में सुरक्षा तथा आत्मविश्वास का विकास होता है माता कालरात्री, स्ट्री जीवन में आने वाली चुनोतियों और विप्रीद परिस्थितियों से होने वाले संघर्सों का पती एक वेड़ी जपा कर्ण कूरा नगना खरास्तिता लंबोष्ठी कर्णिका कर्णी तैल अभ्यक्त शरीरी नी वाम पड्डोल लसलोह लता कंटक भूशना वर्धन मुर्धत्वजा टिश्णा कालरात्री भैंकरी नवरात्री का अश्टम दिवस्षमर्पित है मा महागौरी मा का प्रियमंत्र है ओम देवी महागौर्या इन्नमा और मा का प्रियरंग है श्वेट विसभार उढ़ा माता महागौरी को भोग में नारिहल से बनी मिठाईया अर्पित कर्भी जाए माता महागौरी स्प्री जीवन की व्रिद्धावस्था परिपक्पता और शांति का पती है और मानसिक आध्यात्मिक शुद्धता की दात्रिमानिगाती है मा महा गौरी हमें सिखाती हैं कि पवित्रता और शुद्रता के साथ जीवन जीने से सफलता और सुख की प्राप्ती होती है श्वेत प्रिशे शमारूढा श्वेताम बरधर आशुजे महा गौरी शुभम दध्यान महा देवतमोड़ा नवरात्री का नौवा दिन समर्पित है मा का प्रिय मंत्र है ओम देवी सिद्धिदात्रिय नमह और मा का प्रियरंग है लाल सिंगारूढा माता सिद्धिदात्री को भोग में हलवा, पूरी, काले चने, मौसमी फल, खीर और नारियल अर्पित्तर में चाहिए माता सिध्धिदात्री जीवन की मोक्षा वस्था और आत्म ज्यान का प्रतीक है माता सिध्धिदात्री अनिमा, महिमा, गरिमा, लगिमा, प्राप्ती, प्राकाम्य, इशित्व और वशित्व नामक आठ सिध्धियों की दात्री है सिध्ध गंधर्व यक्छा देर सुरेर मरेरपी सिध्य माना सदा भोया सिध्ध दा सिध्ध दाईने नवदुर्गा शुरूपों की यह चर्चा यही समापत होती है इसी प्रकार की अन्य जानकारियों के लिए चैनल पर बने रहें चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें लाइक करें, कमेंट करें और खूब जम कर शेयर करें माता आप सभी का कल्यान करें जै माता